दोस्तों welcome to my channel. इस वीडियो में आपको मैं मॉड्यूल के बारे में बताऊंगा, मॉड्यूल के टाइप्स के बारे में बताऊंगा, वर्किंग फंक्शंस के बारे में बताऊंगा, कहां कहां यूज़ होता है उसके बारे में बताऊंगा, वायरिंग कनेक्शन के बारे में बताऊंगा। Fire alarm system में चार मॉड्यूल यूज़ होता है। पहला मॉड्यूल फर्स्ट Isolation Module होता है, दूसरा Monitor Module होता है, तीसरा Control module होता है, चौथा रिले मॉड्यूल होता है। एसएलसी में अगर शॉर्ट सर्किट होता है तो Isolation Module से पहले लगे सारे डिटेक्टर वर्किंग पे रहता है। यही काम Isolation Module का होता है। इस एसएलसी में शॉर्ट सर्किट हुआ है, फिर भी Isolation Module से पहले लगे डिटेक्टर और एमसीबी वर्किंग कंडीशन पे है। दोस्तों ये Isolation Module है और मैं आपको इसका, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं Isolation Module ये लिखा हुआ है, आइसोलेशन आइसो एक्स, यानी ये आइसोलेशन, ये कोड वर्ड में लिखा हुआ है, Isolation Module है। अब आपको इसका वायरिंग कनेक्शन के बारे में बताऊंगा। जैसे यहाँ लिखा हुआ है एसएलसी, एसएलसी मतलब signal line circuit, terminal one, T one terminal one. तो इसमें हम लोग ब्लैक वाला वायर इस टर्मिनल में जोड़ेंगे, कनेक्शन कर देंगे इसको टाइट करके, पूरा फुल टाइट करेंगे इसको। फिर टर्मिनल टू में ये इन इन वायर है, ये इस इस डिटेक्टर से आया है, ये इस डिटेक्टर से इन होकर के आया है यहाँ पे, जैसे देख रहे हैं आप। रेड टर्मिनल टू में लगा देंगे और ब्लैक टर्मिनल वन में लगा देंगे, पूरा टाइट करेंगे, नहीं तो फिर हमारा ये कनेक्शन नहीं हो पाएगा प्रॉपर। फिर उसका आउट केबल एक लेंगे, आउट केबल को, आउट केबल का जो ब्लैक केबल है टर्मिनल थ्री में लगा देंगे नेगेटिव में, जैसा कि यहाँ देख रहे हैं आप। उसके बाद फिर रेड केबल टर्मिनल फोर में लगा देंगे आउट केबल का, एसएलसी से एसएलसी टर्मिनल फोर यानी पॉजिटिव में लगा देंगे, रेड पॉजिटिव में और ब्लैक नेगेटिव में। इस तरह से ये हो गया कंप्लीट हमारा कनेक्शन। अब दूसरा ये डिटेक्टर, ये आउट डिटेक्टर हो गया। Monitor Module किसी दूसरे डिवाइस जैसे स्प्रिंकलर, फ्लो स्विच या डिटेक्टर से सिग्नल को रिसीव करके पैनल को भेज देता है। इस पिक्चर में Monitor Module फ्लो स्विच का सिग्नल रिसीव करके पैनल को भेज दिया है। दोस्तों ये फायर Monitor Module है। अब आप इसका वायरिंग कनेक्शन के बारे में समझिए। सबसे पहले इसमें हम एसएलसी का एसएलसी का कनेक्शन देखेंगे। एसएलसी एक इन केबल, ये इन केबल आया है हमारा पैनल से, डिटेक्टर होता हुआ ये इन केबल आ गया और ये केबल आउट गया है, ये दूसरे डिटेक्टर में चला गया है। तो इसका जो रेड केबल है, दोनों रेड केबल एक टर्मिनल में, पॉजिटिव टर्मिनल में, ये ये रेड केबल इसमें लगा देंगे पॉजिटिव टर्मिनल में और ब्लैक केबल नेगेटिव टर्मिनल में लगा देंगे और इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। स्क्रू ड्राइवर से या टेस्टर से हम इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे इस स्क्रू को।
जैसा कि वीडियो में पहले बताया गया है कि ये जो Monitor Module होता है इसका काम क्या होता है, ये इसका काम ये होता है कि किसी ये दूसरे डिवाइस का सिग्नल को, जैसे डिवाइस लाइक डिवाइस जैसे फ्लो स्विच हो गया या फिर Detector हो गया या फिर और दूसरे डिवाइस जैसे स्प्रिंकलर हो गया, इसका सिग्नल को लेकर के ये पैनल को भेजता है। इस वीडियो में फ्लो स्विच का कनेक्शन Monitor Module से हुआ है। तो ये कैसे हुआ है आप देखिए, यहाँ टर्मिनेशन में आपको समझाऊंगा। ये देखिए रेड केबल, रेड वाला वायर को ए बी पॉजिटिव टर्मिनल में कनेक्शन करेंगे और ब्लैक वाला वायर को ए बी नेगेटिव में, नेगेटिव टर्मिनल में कनेक्शन करेंगे। इसको स्क्रू ड्राइवर से, टेस्टर से इसको पूरा टाइट कर देंगे। ये रेड में, रेड में कनेक्शन करेंगे और इसको ब्लैक में करेंगे। और ये जो रजिस्टर देख रहे हैं आप, ये रजिस्टर इसलिए लगाया जाता है कि पैनल में कभी जो ट्रेबल आता है वो ट्रेबल को दूर करने के लिए ये लगाया जाता है। अगर हम इसको नहीं लगाएंगे तो पैनल में हमें ये शो होगा ट्रेबल। ट्रेबल क्या शो होगा कि जैसे ये ओपन सर्किट शो होगा, ओपन सर्किट। अब आप देखिए ये केबल हमारा फ्लो स्विच में कनेक्शन हुआ है, फ्लो स्विच में चला गया है। फ्लो स्विच एक्टिव होगा तो ये फ्लो स्विच जब एक्टिव होगा तो हमारा ये Monitor Module को सिग्नल देगा, फिर Monitor Module सिग्नल को अलार्म पैनल को भेज देगा। इस तरह से हमारा फिर ये अलार्म हूटर बजना स्टार्ट हो जाएगा। अब आप देखिए ये जो फ्लो स्विच है इसका कनेक्शन अक्सर लोग गलत कर देते हैं इसका कनेक्शन की वजह से, तो ये बाद में प्रॉब्लम होती है। जो इसका जो ब्लैक वायर है इसको कॉमन में लगाते हैं, यहाँ लिखा हुआ होता है, टर्मिनल में लिखा हुआ होता है, अगर आप देखेंगे तो अभी शायद आपको वीडियो में नहीं दिखेगा, बट ये लिखा हुआ होता है टर्मिनल में। तो ब्लैक केबल कॉमन में लगाएंगे और ये रेड ब्लैक वायर कॉमन में लगाएंगे और जो रेड वाला वायर है इसको एनसी में लगाएंगे, एनसी में, एनसी में लगाना है इसको। और ये हमारा वायरिंग इस तरह से कंप्लीट हो गया, वायरिंग कनेक्शन कंप्लीट।